नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एजुकेशन जोब लाइन पर दोस्तों काफी चीजों को ध्यान में रखते हुए हमारे विशेशग्यों की टीम द्वारा ये सटिक कटोप आपके लिए तयार की गई है जो RPSC की आने वाली ओफिशल कटोप के लगबग बराबर बैठेगी तो इसलिए यदि आपके नमबर हमारे दुआरा बताई गई एक्सपेक्टिड कटोप के अंदर बैठ रहे हैं तो आप निश्चित रूप से सलेक्टिड होकर एक गउर्मेंट टीचर बन जाएंगे साथ ही दोस्तों यदि आपने भी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और इसके साथ में जो घंटी का आइकन है इसको आप जरूर दबा दीजे ताकि आपको RPSC से रिलेटेड सभी जानकारी सही समय पर आपको प्राप्त हो सकें हमारा चैनल सबसे पहले आपको एकदम सही और अथियोंटिक न्यूज परदान करता है इसलिए आप इस वीडियो के नीचे सबस्क्राइब बटन पर क्लिक कर दें और इस घंटी का आइकन को जोर से दबा दें दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि SST के अंदर एक्सपक्टिट कटोप क्या रहने वाली है अधर सब्जेक्ट के एक्सपक्टिट कटोप हमने इस वीडियो के डिस्क्रेप्शन में दे दी है तो वहां से आप उन्हें देख सकते हैं तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे जर्नल के लिए इसमें बॉआय आपके 19,953 थे और गरल्स आपके 31,501 एक्यान में थी और भरती आपके कुल 1878 पदों के लिए हुई थी तो बॉआय से कटोप इसके अंदर 310 से लेके 315 तक रहेगी और गरल्स वहीं इसके अंदर 300 से लेके 305 तक रहेगी तो मेल कंडिडेट ची कटोप आपके 315 से उपर कभी नहीं जाएगी तो यदि आपके नंबर इस कटोप के अंदर है तो आपका सेलेक्शन एकदम शोर हो जाता है अब हम बात कर लेते हैं OBC में OBC में बॉआए हैं आपके 6775 और वहीं गरल्स थी आपके 4816 इतने फूर्म आपके अपलाई हुए थे तो इसमें OBC बॉआए की कटोप आपके 305 से लेके 310 के बीच रहने वाली है और वहीं गरल्स की आपके 295 से लेके 300 के बीच रहने वाली है यदि आपके नमबर इस कटोप के अंदर आ रहे हैं तो आप एदम सेफ हो जाते हो यहाँ पे अब बात कर लेते हैं S.C. की S.C. बॉय आपके 49,740 हैं और गरल सापके 25,300 फोर्म अपलाई हुए थे तो इसमें 225 कटोप आपके 295-282 के बीच और वहीं गरल सापके 260-265 के बीच रहेगी S.C. की बात करें तो S.T. बॉय आपके 19,530 गरल सापके 12,581 कटोप की बात करें तो बॉय आपके 265-270 के बीच और गरल सापके 255-260 के बीच रहेगी तो दोस्तों यह आपके एक्सपेक्टेड कटोप थी जो हमने आपको बता दी है साथी दोस्तों आपके कितने नमबर बन रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं ताकि हम एक्सपेक्टेड कटोप के और अधिक नश्दिक पहुच सकें साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक और सेर कर दीजे धन्यवाद दोस्तों